परिचय अर्जुन और उसके पिता गर्मियों के लिए वस्त्र खरीदने निकले हैं वे दोनों ऐसे वस्त्र ढूंड रही हैं जो शीतल, आरामदायक, हलके और रखरखाव से मुक्त हों अर्जुन ने एक सूती शर्ट चुनी पिता को वह पसंद नहीं आई, क्योंकि यह भारी थी और यह आसानी से सिकुड़ जाती है तब अर्जुन ने एक सिंथेटिक शर्ट चुनी, जो हलकी थी और यह सिकुड़ती नहीं थी उसके पिता ने इसे भी नापसंद गर दिया, क्योंकि यह नमी को अच्छे से सोकती नहीं है अंद तहट दो लंबे घंटों के बाद उन्हें वह शर्ट मिल गई, जो मिले जुले कपड़े की बनी थी और उसमें वो सभी विशेषताई थी, जो वो ढून रहे थे इस पाठ में हम रेशे और कपड़े के बारे में जानेंगे आओ सीखें वस्तरों का महत्व बताना, रेशे को परिभाशित करना, प्राकृतिक और कृत्रिम रेशे में विभेद करना, कपड़े की बुनाई, रंगाई, डिजाइन और सिलाई के बारे में बताना वस्त्र जो हम पहनते हैं हम सब वस्त्र पहनते हैं वस्त्र हमें ठंड, गर्मी, बरसात, धूल और कीडों से बचाते हैं हम मौसम और अपने काम के अनुसार वस्त्रों का चैन करते हैं हम जो वस्त्र पहनते हैं, वो हमारे नजरिये और व्यक्तित्व को दर्शाते हैं. रेशा रेशा वह कच्चा माल है जिससे वस्त्रों का निर्मान होता है. रेशे विभिन्चरणों से गुजर कर वस्त्र बनते हैं. सबसे पहले कच्चे रेशे को लंबी लड़ियां बनाने के लिए आपस में एटते हैं इन्हें धागा कहते हैं कपड़ा बनाने के लिए धागे की कताई बुनाई की जाती है कपड़े का प्रयोग लोगों की जरूरत के अनुसार विभिन आकार और प्रकार के वस्तर बनाने के लिए किया जाता है रेशे दो प्रकार के होते हैं एक, प्राकृतिक रेशे दो, कृत्रिम रेशे प्राकृतिक रेशे प्राकृतिक रेशे पेड़ों और जानवरों से बनते हैं सूत, उन और रेशम कुछ प्राकृतिक तंतु हैं सूत पेड़ों से प्राप्त होता है उन भेड बकरी और उन्ट से प्राप्त होता है रेशम रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है कृत्रिम रेशे कृत्रिम रेशे मानव निर्मित होते हैं नायलोन, पॉलिस्टर इत्यादी कृत्रिम रेशों के उधारण हैं कृत्रिम रेशों से बने कपड़े सस्ते होते हैं जल्दी सूखते हैं और सिकुडते नहीं हैं आमतोर पर मजबूत और मुलायम कपड़ा बनाने के लिए कृत्रिम रेशों को प्राकृतिक रेशों के साथ मिला दिया जाता है बुनाई बुनाई वह प्रक्रिया हैं जिससे धागों से कपड़ा बनाया जाता है इसके लिए धागों का एक समूह क्षैतिज रूप से बिछाया जाता है और दूसरा उर्ध्वाधर रूप से इस तरह एक दूसरे को काटते हुए धागों को बुनावट कहते हैं परिशकरण वै प्रक्रिया जिससे कपडे की दिखावट और उपियोगिता में सुधार हो उसे परिशकरण कहते हैं कपडों को दिये जाने वाले कुछ महतुपून परिशकरण हैं ब्रशिंग ब्रश करने की प्रक्रिया से छोटे और धीले तंतु कपडे से निकल जाते हैं कैलेंडरिंग की प्रक्रिया से कपडे की मुलायमियत और चमक बढ़ती है। ब्लीचिंग ब्लीचिंग की प्रक्रिया से कच्चे कपडे का प्राकृतिक रंग छूट जाता है। रंगाई कपडे को नया रंग देने को रंगाई कहते हैं। एक कपडे को रंगने के लिए पहले गरम पानी में रंग और नमक का घोल तयार किया जाता है। इसके बाद कपडे को इसमें डुबोया जाता है। कपड़े को एक घंटे बाद बाहर निकाल कर धोया जाता है। अंत में कपड़े को सुखाया जाता है। डिजाइनिंग की प्रक्रिया द्वारा कपड़े पर छापे बना कर इसकी सुन्दर्ता को बढ़ाया जा सकता है। कपड़े को इनकी सहायता से डिजाइन किया जा सकता है। स्याही, रंग या कड़ाई, पत्थर, सजावटी दाने या क्रिस्टिल, लेस या जरी। सिलाई सिलाई वह प्रक्रिया है जिससे कपड़ों को वस्त्रों में बदला जाता है। इसमें कपड़े को सुई और धागे से सिला जाता है। पुराने दिनों में सिलाई हाथ से की जाती थी, लेकिन आजकल सिलाई मशीन से की जाती है। हमने क्या चर्चा की? वस्त्र हमें ठंड, गर्मी, बरसात, धूल और कीड़ों से बचाते हैं। रेशा वह कच्चा पदार्थ होता है जिसका प्रयोग कपड़ा बनाने के लिए किया जाता है। रेशे दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक रेशे पेड़ों और जानवरों से प्राप्त किये जाते हैं। कृत्रिम रेशे का निर्मान होता है। कपड़े का निर्मान एक जोडी धागों को आपस में एक दूसरे के समकोण पर बुनकर किया जाता है। कपड़े के परिशकरण में तीन प्रक्रिया शामिल होती है. ब्रशिंग, कैलिंडरिंग और ब्लीचिंग. कपड़े की दिखावट को बहतर बनाने के लिए उसे रंगा और डिजाइन किया जाता है. सिलाई वह प्रक्रिया है जिससे कपड़े को वस्तर में बदला जाता है.